भारत में लंबे समय से कई सामाजिक कार्यकर्ता प्रवासी मजदूरों के मतदान के अधिकार को सुरक्षित करने के लिए लगातार आवाज उठाते रहे हैं। अब हाल ही में इस संबंध में कुछ प्रयास करते हुए चुनाव आयोग ने दूरस्थ मतदान की धारणा को पेश किया है और इस धारणा के तहत एक नया सिस्टम भी विकसित किया गया है। जल्द ही सिस्टम को भारत के तमाम राजनीतिक दलों के सामने पेश किया जाएगा और इस सिस्टम को लेकर, इस पूरी धारणा को लेकर उनके साथ विचार विमर्श भी किया जाएगा। आज इस वीडियो में हम इसी विषय से संबंधित, इसी सिस्टम से जुड़े तमाम पहलुओं को जानने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर ले जिनके जरिए हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले खबर पर बात करेंगे, खबर को समझने की कोशिश करेंगे। इसके बाद ये जानेंगे कि आखिर हमें इस नए प्रस्ताव की, इस नई व्यवस्था की ज़रूरत क्या है, चुनाव आयोग ने नया प्रस्ताव क्या पेश किया है, इसके अलावा remote electronic voting machine क्या है, इस पूरी इस पूरी मशीन की क्या विशेषताएं हैं, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे। इसके अलावा चुनौतियां क्या-क्या मौजूद हैं, आगे के राह पर बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। आज की जो पूरी वीडियो है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से संबंधित है और आप इसे मुख्य तौर पर भारतीय राज्य व्यवस्था और चुनाव जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले खबर देख लेते हैं। तो हमारी खबर जो है वो द हिंदू के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से ली गई है और इस खबर में भी मुख्य तौर पर चुनाव आयोग की जो नई प्रणाली है, इस नई प्रणाली कितनी ज़्यादा मददगार साबित हो सकती है उसको लेकर बात की गई है। इसके अलावा माइग्रेटेड, जो माइग्रेटेड लोग होते हैं, जो प्रवासी मजदूर होते हैं, उनके सामने किस तरह की चुनौतियां होती हैं खासतौर पर मतदान को लेकर, उसको लेकर भी बात की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले इस पूरी व्यवस्था को लाने की ज़रूरत क्या है, इसका महत्व क्या है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हमने पहले ही बात की कि चुनाव आयोग लंबे समय से इस पूरी व्यवस्था पर काम कर रहा है और इसी व्यवस्था पर जो प्रयास किए जा रहे हैं उन्हीं प्रयासों के हिस्से के तौर पर हाल ही में चुनाव आयोग ने इस पूरी व्यवस्था को लेकर एक कॉन्सेप्ट नोट जारी किया है और इस कॉन्सेप्ट नोट में इस पूरी दूरस्थ मतदान की जो धारणा है उस धारणा के तमाम पहलुओं पर चर्चा करने की कोशिश की गई है। चुनाव आयोग ने अपने कॉन्सेप्ट नोट में मुख्य तौर पर प्रवासन आधारित बेदखली की जो समस्या है, इस समस्या को स्वीकार किया है, इसको रेखांकित किया है। ये समस्या क्या है? तो ये समस्या इस बात पर जोर देती है कि अक्सर प्रवासी मजदूरों को, अक्सर जो मजदूर होते हैं वो प्रवासन की वजह से, वो माइग्रेशन की वजह से मतदान नहीं कर पाते हैं और अपने मतदान के अधिकार, उनका जो अधिकार है वोट डालने का हमें जो राइट प्राप्त है, वो अधिकार, उस अधिकार का प्रयोग करने से वंचित रह जाते हैं। तो इसी पूरी धारणा को हम प्रवासन आधारित बेदखली के तौर पर भी देख सकते हैं। तो इस पूरी धारणा को चुनाव आयोग ने अपने कॉन्सेप्ट नोट में जगह दी है, इसको रेखांकित किया है और चुनाव आयोग ने बताया है कि साल 2011 की जनगणना को यदि आप देखेंगे तो भारत में वर्तमान समय में तकरीबन 45.36 करोड़ जो है प्रवासी मजदूर मौजूद हैं, जो कि भारत की कुल जनसंख्या का तकरीबन 37% हैं। यानी भारत की जो कुल जनसंख्या है उसमें से 37% लोग तो केवल माइग्रेटेड हैं, केवल प्रवासी हैं, जिन्होंने या तो इंटर State प्रवास किया है या फिर इंट्रा State माइग्रेशन किया है। या तो उन्होंने अपने State के अंदर ही माइग्रेशन किया है या State से State के बीच माइग्रेशन हुआ है। तो जाहिर तौर पर ये जो पूरा माइग्रेशन है कि बहुत बड़ी संख्या में हुआ है। अब इसके अलावा यदि आप 2019 में जो लोकसभा चुनाव आयोजित किए गए थे उन चुनावों के आंकड़ों पर नजर डालेंगे तो आपको पता चलेगा कि 2019 के चुनावों के दौरान भारत में तकरीबन इक्यानवे दशमलव दो करोड़ पात्र वोटर मौजूद थे। यानी इतने लोग ऐसे थे जो कि उस समय वोट करने के पात्र थे, वोट करने के एलिजिबल थे। लेकिन जब आंकड़े सामने आए, जब मतदान हुआ, तब ये पता चला कि इनमें से केवल 67.4% वोटर्स ने ही मतदान किया था साल 2019 के चुनावों में। यानी इस तरह से हम कह सकते हैं कि तकरीबन एक तिहाई वोटर्स ने मतदान नहीं किया था, तकरीबन 30 करोड़ वोटर्स ने मतदान नहीं किया था। और इसी तरह के कुछ आंकड़े हमें साल 2014 और साल 2009 में भी देखने को मिले थे। साल 2014 में केवल 66.44% मतदाताओं ने ही मतदान किया था, जबकि 2009 में मात्र 58.21% वोटर्स ने ही मतदान किया था। यानी जाहिर तौर पर पिछले कुछ समय से साल 2009 से लेकर साल 2019 तक जो मतदाताओं का शेयर है, जो वोटिंग शेयर है, वो पूरी तरह से स्टैग्नेट हो गया है, पूरी तरह से स्थिर हो गया है और उसमें ना तो बढ़ोतरी हो रही है ना ही कमी देखने को मिल रही है। और इसी वजह से भारत में वर्तमान समय में 30 करोड़ के आसपास वोटर ऐसे हैं जो तमाम वजहों से, तमाम कारणों की वजह से मतदान नहीं कर पाते हैं। कारण क्या-क्या है, उन कारणों पर बात करें तो चुनाव आयोग का कहना है कि इसमें जो सबसे प्रमुख कारण है वो है इंटरनल माइग्रेशन। जो प्रवासन होता है, जो आंतरिक प्रवासन होता है, वो आंतरिक प्रवासन कामगारों को, मजदूरों को वोट करने से रोकता है, क्योंकि अक्सर मजदूर काम की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, एक शहर से दूसरे शहर में जाते हैं और इसके बाद जब चुनावों का मौसम आता है, जब चुनाव की तारीख आती है, तो उनके लिए उस तारीख पर वापस लौटना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसी वजह से अक्सर जो लोग हैं वो मतदान नहीं कर पाते हैं और ये संख्या इतनी बड़ी है कि ये भारत में जो पूरा वोटिंग स्ट्रक्चर है, भारत की जो वोटिंग प्रणाली है, उस प्रणाली को प्रभावित करता है। तो ये तो ज़रूरत की बात हुई, प्रस्ताव को क्यों लाया जा रहा है। अब इस प्रस्ताव में क्या बातें की गई हैं, उन बातों को जानने की कोशिश करते हैं।
दरअसल इस कहानी की शुरुआत होती है साल 2015 से, जब भारत में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा प्रवासी मजदूरों के मतदान के अधिकार को लेकर एक मामले की सुनवाई की जा रही थी। इसी सुनवाई के हिस्से के तौर पर सर्वोच्च न्यायालय ने भारत में चुनाव आयोग को कुछ दिशा निर्देश दिए और इन दिशा निर्देशों में कहा गया कि चुनाव आयोग को जो डिस्टेंस वोटिंग की धारणा है, जो दूरस्थ मतदान की धारणा है, इस धारणा पर कुछ काम करना चाहिए। इस धारणा को लागू करने की कोशिश करनी चाहिए, संबंध में उपायों पर विचार विमर्श करना चाहिए। और इसी पूरे दिशा निर्देश के बाद, इन्हीं गाइडलाइंस के बाद चुनाव आयोग ने एक समिति बनाई, एक पैनल बनाया गया। इस पैनल में बहुत सारे विशेषज्ञ शामिल थे और इन विशेषज्ञों ने मुख्य तौर पर इनका जो काम था कि दूरस्थ मतदान की जो धारणा है, इस धारणा को किस तरह से लागू किया जा सकता है, उस पर इन्हें विचार विमर्श करना था। इसके बाद इस पूरे पैनल ने, इस पूरी समिति ने तमाम तरह के जो उपकरण हो सकते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट्स हो सकते हैं, उन उपकरणों पर विचार विमर्श किया। जैसे इन्होंने प्रॉक्सी मतदान पर बात की कि आपके स्थान पर कोई और व्यक्ति मतदान कर दे जाके, तो इसे प्रॉक्सी मतदान कहा जाता है। इसके अलावा इन्होंने डाक मतपत्र पर भी बात की कि आप डाक के जरिए, आप पोस्ट के जरिए अपना मतदान दे सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने इंटरनेट मतदान पर भी बात की कि आप इंटरनेट के जरिए मतदान दें। इसके अलावा इन्होंने पूर्व मतदान की भी बात की, अर्ली वोटिंग की भी बात की कि आपको किसी क्षेत्र में चुनाव आयोजित होने से पहले ही वोट डालने की अनुमति दे दी जाए। लेकिन चुनाव आयोग का ये जो पैनल था, इस पैनल ने इनमें से किसी भी इंस्ट्रूमेंट की, किसी भी उपकरण की, किसी भी उपाय की सिफारिश नहीं की, क्योंकि इन तमाम उपकरण जो थे, तमाम जो उपाय थे, इन सभी में कुछ ना कुछ समस्याएँ मौजूद थी। और इनमें जो सबसे विशेष समस्या है वो है गोपनीयता को लेकर। इन तमाम उपकरणों में, इन तमाम उपायों में गोपनीयता का अभाव देखने को मिलता है, क्योंकि यदि आप प्रॉक्सी मतदान करते हैं तो भी आपकी सीक्रेसी नहीं रहती है, आप इंटरनेट के जरिए मतदान करते हैं तो भी उसे आसानी से हैक किया जा सकता है। इसके अलावा यदि आप अर्ली वोटिंग करते हैं तो भी इसमें सीक्रेसी मौजूद नहीं है। इसके अलावा एक बड़ी समस्या लिटरेसी को लेकर भी थी। भारत में जो लिटरेसी का रेट है वो बहुत ज़्यादा कम है, जो शिक्षितों, शिक्षित लोगों की संख्या है वो बहुत ज़्यादा कम है। ऐसे में भारतीयों, भारत के लोगों को इस नई व्यवस्था के बारे में परिचित कराना बहुत ज़्यादा मुश्किल साबित हो सकता था, क्योंकि भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद जो नया, जो, जो चुनाव का फ्रेमवर्क बना था वो फ्रेमवर्क अभी तक चल रहा है। तो लोगों को, जो लोग हैं हमारे यहाँ, जो आम नागरिक हैं, उन लोगों को इस फ्रेमवर्क की आदत पड़ गई है। तो ऐसे में लोगों को एक नए फ्रेमवर्क से परिचित कराना बहुत ज़्यादा मुश्किल साबित हो सकता था। तो इसी को ध्यान में रखते हुए चुनाव आयोग के इस पैनल ने एक नया उपाय सुझाया और ये नया उपाय था remote electronic voting machine यानी RVM. इस, इस पूरी मशीन को एक नए उपाय के तौर पर पेश किया गया। तो क्या है ये मशीन, इस पूरी मशीन को समझने की कोशिश करते हैं, इस नई प्रणाली पर बात करते हैं। Remote electronic voting machine, इस पूरी मशीन को हम ईवीएम के एक नवीनतम संस्करण के तौर पर देख सकते हैं। लेकिन दोनों में सबसे बड़ा अंतर ये होता है कि जहां एक और ईवीएम केवल एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को ही कवर करती है, वहीं दूसरी ओर जो RVM होगी, इस RVM के जरिए एक साथ बहुत सारी बहु निर्वाचन क्षेत्रों को कवर किया जा सकेगा, मल्टी कॉन्स्टिट्यूएंसीज को कवर किया जा सकेगा। चुनाव आयोग का कहना है कि इस एक मशीन के जरिए एक पोलिंग बूथ के माध्यम से तकरीबन बहत्तर निर्वाचन क्षेत्रों को संभाला जा सकता है। एक बार में एक मशीन के जरिए बहत्तर निर्वाचन क्षेत्रों को, बहत्तर कॉन्स्टिट्यूएंसीज को कवर किया जा सकता है। तो कि जाहिर तौर पर ये जो पूरी प्रणाली है बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है। अब ये प्रणाली काम कैसे करेगी, इसका वर्किंग प्रोसेस क्या है, उस पर बात करते हैं। तो यदि इस पूरी जो चुनाव आयोग ने कॉन्सेप्ट नोट जारी किया है उसमें कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ति इस तरह की धारणा को अपनाना चाहता है तो उसे सबसे पहले अपने क्षेत्र के रिटर्निंग ऑफिसर के साथ अपना पंजीकरण कराना होगा और उस रिटर्निंग ऑफिसर को यह बताना होगा कि वो दूरस्थ मतदान की प्रणाली में हिस्सा लेना चाहता है। इसके बाद जब पंजीकरण हो जाएगा तो जो वहां का रिटर्निंग ऑफिसर है वो मतदाता को सत्यापित करेगा, उसकी पुष्टि की जाएगी कि वही व्यक्ति है। इसके बाद उसे दूरस्थ मतदान के लिए पात्र मान लिया जाएगा। इसके बाद जब पूरी प्रणाली पूरी हो जाएगी, पूरा जो प्रोसेस है वो पूरा हो जाएगा, तो प्रोसेस पूरा होने के बाद उस पूरे क्षेत्र में एक दूरस्थ मतदान केंद्र स्थापित किया जाएगा, एक रिमोट वोटिंग सेंटर बनाया जाएगा और इस रिमोट वोटिंग सेंटर पर मौजूद होगा RVM यानी remote electronic voting machine. तो ये जो remote electronic voting machine है, ये voting machine ईवीएम से अलग है, हमने पहले ही बात की, क्योंकि ईवीएम में केवल एक मतपत्र शीट मौजूद होती है, ईवीएम में कोई डिस्प्ले मौजूद नहीं होती, जबकि जो RVM होगा उसमें एक डिस्प्ले मौजूद होगी। उस डिस्प्ले में सबसे पहले आपके पास जो कार्ड मौजूद है आप उस कार्ड को स्कैन करेंगे। उस स्कैन करने के बाद आपके पास अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को चुनने का विकल्प आएगा और आप जिस क्षेत्र को चुनेंगे या आपके कार्ड के आधार पर जिस क्षेत्र का चयन किया जाएगा उस क्षेत्र के तमाम उम्मीदवारों की सूची आपके सामने आ जाएगी और उसके बाद आप किसी एक उम्मीदवार को चुन सकेंगे। तो जाहिर तौर पर ये जो पूरी प्रणाली है ये भविष्य की जो तकनीक है, जो इंटरनेट की तकनीक है, जो इसके अलावा एडवांस टेक्नोलॉजीज है, उनका उपयोग करने की कोशिश करती है। इसके अलावा ये प्रणाली पूरी तरह से सुरक्षित भी है। सुरक्षित किस तरह से है? तो सुरक्षित इस तरह से है कि ईवीएम की तरह ये प्रणाली भी इंटरनेट से जुड़ी हुई नहीं होगी, इसको इंटरनेट से नहीं जोड़ा जाएगा। अब जब ये प्रणाली इंटरनेट से जुड़ी नहीं होगी तो जाहिर तौर पर इसे हैक भी नहीं किया जा सकेगा। इसके अलावा इस प्रणाली में वीवीपैट जैसी एक मशीन भी जुड़ी हुई होगी। वीवीपैट क्या होता है? तो वीवीपैट एक मशीन होती है जिसके जरिए अक्सर ये जो मशीन है वो चुनाव केंद्रों पर देखने को मिलती है, जहां पर इस पूरी मशीन के जरिए हमने किसे वोट दिया है उस वोट को सत्यापित किया जा सकता है, उसकी पुष्टि की जा सकती है कि हमने जिसे वोट दिया है हमारा वोट उसी पार्टी को गया है। तो ये जो सत्यापन होता है ये वीवीपैट मशीन के जरिए किया जाता है। तो ये जो RVM होगा उसमें भी इस तरह की वीवीपैट मशीन मौजूद होगी।
अब अंत में कुछ चुनौतियों की बात करते हैं। इसमें कुछ चैलेंजेस भी मौजूद हैं। क्या-क्या चैलेंजेस मौजूद हैं? तो सबसे पहला जो चैलेंज है वो प्रवासी मजदूरों की परिभाषा को लेकर है। भारत में अभी तक जो माइग्रेटेड वर्कर्स हैं उनकी कोई स्पष्ट परिभाषा मौजूद नहीं है। भारत के जो माइग्रेटेड वर्कर्स हैं उन्हें उनमें हमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। भारत के प्रवासी मजदूरों की पहचान अलग-अलग है, वो स्थान के आधार पर भी अलग-अलग विभाजित हैं। इसके अलावा उनके बीच स्थितियों को लेकर भी बहुत ज़्यादा विभाजन मौजूद है। कई प्रवासी मजदूर बेहतर स्थिति में रहते हैं, जबकि कई प्रवासी मजदूर खराब स्थिति में रहते हैं। तो जाहिर तौर पर इनके बीच एक कॉमन चीज़ ढूंढना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। तो ऐसे में चुनाव आयोग के लिए एक परिभाषा स्थापित करना बहुत बड़ी चुनौती साबित हो सकती है और ऐसी परिभाषा जो न केवल तमाम प्रवासी समुदाय को एक साथ लेकर आए, प्रवासियों को शामिल किया जाए, बल्कि उसका दुरु-, उसका दुरुपयोग भी संभव ना हो, उसका मिसयूज भी संभव ना हो। तो ये एक बड़ी चुनौती होगी। इसके अलावा चुनाव आयोग के सामने कई तरह के सवाल भी मौजूद हैं। सवाल ये है कि क्या सभी प्रवासी इस तरह की व्यवस्था में मतदान के पात्र होंगे, और यदि नहीं तो कौन से प्रवासी मतदान के पात्र होंगे। इसके अलावा आप कितने वर्ष तक बाहर रहते हैं कि आप उस, इस पूरी व्यवस्था में प्रवासी माने जाएंगे। तो इस तरह की तमाम जो बुनियादी समस्याएं हैं, जो संरचनात्मक चुनौतियां मौजूद हैं, उन चुनौतियों को हल किया जाना जाहिर तौर पर बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसके अलावा एक चुनौती ये भी है कि भारत में ये जो दूरस्थ वोटिंग की धारणा है, ये मौजूदा फ्रेमवर्क, मौजूदा जो वोटिंग का सिस्टम है, वोटिंग का जो फ्रेमवर्क है, उसके अंदर इस पूरी नई धारणा को फिट करना बहुत ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो सकता है, क्योंकि भारत में आज़ादी के बाद एक लंबा समय बीत चुका है और भारत के नागरिकों को अब एक पुराने सिस्टम की आदत पड़ गई है। तो ऐसे में इस नए सिस्टम के लिए लोगों को तैयार करना बहुत चुनौती होगी। आम लोगों को इस नए सिस्टम के बारे में जागरूक करना, उन्हें इसका प्रयोग करना सिखाना बहुत मुश्किल साबित हो सकता है। तो ये तो चुनौतियों की बात हुई। अब अंत में आगे की राह की बात कर लेते हैं। तो आगे की राह के तौर पर, निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं कि चुनाव आयोग ने ये जो नया मैकेनिज्म बनाया है, जो नई प्रणाली बनाई है, ये केवल एक प्रोटोटाइप के तौर पर विकसित की गई है और जाहिर तौर पर इस प्रोटोटाइप का जो परीक्षण है वो जल्द ही भारत के तमाम राजनीतिक दलों के सामने इसका प्रदर्शन चुनाव आयोग द्वारा किया जाएगा। और राजनीतिक दलों के सामने प्रदर्शन कैसा रहता है, राजनीतिक दल इस पूरे विचार को लेकर, इस पूरे सिस्टम को लेकर क्या मानते हैं, वही तय करेगा कि इस पूरी धारणा का, इस पूरे विचार का भविष्य क्या होगा। इसके अलावा साल 2023 में भारत में 9 राज्यों में चुनाव आयोजित किए जाने हैं। तो ऐसा भी किया जा सकता है कि चुनाव आयोग इनमें से किसी एक राज्य में या फिर 9 के 9 राज्यों में इस पूरे इस पूरे मैकेनिज्म को पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू कर सकता है और यदि ये पायलट प्रोजेक्ट सफल रहता है तो अंततः इसे साल 2024 के लोकसभा चुनावों में भी प्रयोग किया जा सकता है। इसके अलावा राजनीतिक दलों की जो आशंकाएं हैं, जो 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 सीक्रेसी को लेकर बात की जा रही है, इसके अलावा ट्रांसपेरेंसी को लेकर जो बात की जा रही है, उन आशंकाओं को दूर किया जाना भी जरूरी है, क्योंकि जब तक विपक्षी दल इस पूरी व्यवस्था को लेकर राजी नहीं होंगे तब तक इस व्यवस्था को लाने का कोई फायदा भी नजर नहीं आएगा।
इसके अलावा हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ये जो पूरी धारणा है ये अभी केवल प्रारंभिक चरण में है, अपने शुरुआती चरण में है। तो ऐसे में हम अभी से इस पूरी धारणा में, इस पूरी धारणा से जुड़े तमाम पहलुओं को समझने की उम्मीद नहीं कर सकते हैं। धीरे धीरे चुनाव आयोग इस पूरी धारणा को लेकर नई नई बातें पेश करेगा, इसकी विशेषताओं को हमारे सामने पेश किया जाएगा, प्रवासियों को किस तरह से कवर किया जाएगा, उस तरह की जो तमाम चुनौतियां हैं उन चुनौतियों को हल करने के लिए जो उपाय हो सकते हैं उन उपायों को जल्द ही चुनाव आयोग हमारे सामने पेश कर सकता है। तो हमें थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए किसी भी व्यवस्था को जज करने से पहले। अब अंत में एक प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न जो है वो मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। आज का हमारा प्रश्न है कि भारत में पात्र मतदाताओं की एक बड़ी संख्या अक्सर चुनावों में मतदान नहीं कर पाती है। इसके कारणों पर चर्चा करते हुए इस संबंध में उपाय सुझाइए। यानी आपको बताना है कि भारत में जो मतदान न करने वाले लोगों की संख्या है वो संख्या लगातार बढ़ रही है, उस संख्या में वो बहुत बड़ी संख्या पहुंच गई है। तो ऐसे में इसके क्या कारण है कि वो मतदान नहीं कर पाते हैं और इस संबंध में किस तरह के उपाय अपनाए जा सकते हैं। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ईवीएम की फुल फॉर्म क्या है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के जरिए जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।